मकर संक्रांति के पावन पर्व में गौ माता को एक चीज़ जरूर से खिला देना, जीवन के रोग दोष कष्ट पीड़ा सदा सर्वदा के लिए खत्म होकर मनोकामना तुरंत पूर्ण होगी। आप जानते होंगे किसी भी पावन पवित्र कार्य में गौ माता के पूजन का विधान है। गौ माता में 33 करोड़ देवी देवता, कोटि देवी देवता और नवग्रहों का वास माना जाता है। गौ माता की पूजा से पितृ देवता बहुत प्रसन्न होते हैं। तो आप सभी को आवश्यक रूप से साल भर में यह कार्य जो है, जो कि विशेष तौर पर इस दिन किया जाता है, परम सुखों की प्राप्ति में सहायक माना जाता है। आप सभी को कब कैसे करना है ध्यान से सुनिए। सबसे पहला उपाय आप सभी को गुरुजी का मैं बताना चाहूँगी। गुरुजी कहते हैं व्यापार में गति नहीं है, किसी न किसी स्वरूप में दवाई खाकर दिन की शुरुआत होती है। रोग दोष संकट कष्ट पीड़ा मिट रहा है, बहुत अधिक बढ़ रहा है किसी न किसी स्वरूप में, सब कुछ करके देख लिया तो मकर संक्रांति के दिन आप सभी को यह उपाय विशेष तौर पर करना है। सोमवार का दिन होने के कारण यह उपाय और अधिक प्रभावी हो गया है। आप सभी को अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेना है। किसका नाम लेना है? अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेना है और यह उपाय करना है। उससे पहले मैं बता दूं कि पुण्य काल का समय जो है मकर संक्रांति के दिन सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजे के आसपास रहेगा। साथ के साथ महापुण्य काल का समय यह है। साथ ही पुण्य काल का जो समय हो रहा है 15 जनवरी को सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से शाम पाँच बजकर फोर्टी सिक्स मिनट के आसपास हो रहा है। कुल मिलाकर आप सभी इस शुभ समय में जो है कोई भी उपाय करते हैं, गौ माता के लिए यह दिव्य प्रयोग करते हैं तो आपका भाग्य प्रबल हो ही जाता है। तो गुरुजी कहते हैं अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर आप सभी को किसी भी पेड़ की 5 पत्तियां लेनी है। किसी भी पेड़ की 5 पत्ती, बेलपत्र ले सकते हैं, शमी पत्र ले सकते हैं या पीपल के पत्ते ले सकते हैं। 5 की संख्या में इसे कर लीजिए और आप सभी जो है आवश्यक रूप से एक बबूल का कांटा ले लीजिए। ठीक है, बबूल का कांटा और किसी भी पेड़ की 5 पत्ती और थोड़ा सा काला तिल। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम यह मंत्र का जाप करते हुए दुकान नहीं चलती है या दुकान के जो प्रमुख व्यक्ति हैं या दुकान में या जो है जो बीमार व्यक्ति हैं उन सभी के लिए यह प्रयोग किया जा सकता है। आप या तो उनके हाथ का स्पर्श करा लें, गुरुजी ऐसा कहते हैं, या जो है आप सभी उनके ऊपर से या दुकान के अंदर जो है 21 बार आपको घूम जाना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का नाम लेकर आप सभी को आवश्यक रूप से घर में घूमकर उस व्यक्ति के ऊपर से उतारा कर कर इसे जो है या तो किसी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर देना है या पीपल वृक्ष की जड़ में रख देना है या चौराहे पर रखकर आप छोड़कर आ सकते हैं। ठीक है, यह सभी चीज़ें ध्यान रखिएगा। 21 बार उतारना है अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेना है। अगर उतारा करने में असमर्थ हैं, दुकान में घुमा सकते हैं, व्यक्ति को स्पर्श करा सकते हैं, इच्छा आपकी है। कहीं आसपास चौराहा है तो वहाँ पर आप सभी रख दीजिए, नहीं तो पीपल पेड़ के नीचे रख कर आ जाइए, या जो है आप सभी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर सकते हैं। तो मकर संक्रांति के पावन पर्व पर यह कार्य कर कर देखिएगा। सोमवार का दिन होने के कारण यह चमत्कार से कम नहीं है, तो कर कर देखिएगा, लाभ आपको मिलना ही है। बात हो गई प्रथम उपाय की, जो कि अपने आप में अद्भुत है। बात कर लेते हैं दूसरे सर्वश्रेष्ठ उपाय की, जिसमें गुरुदेव कहते हैं आपको गौ माता को यह एक चीज़ जरूर से खिला लेनी है। आप सभी पूर्ण रूप से स्वच्छ हो जाएं और सब कार्य से निवृत्त हो जाएं। सुबह से लेकर रात्रि तक कभी भी कार्य कर सकते हैं। आपको बना लेनी है खिचड़ी। खिचड़ी के करने हैं तीन भाग, ठीक है। खिचड़ी सुंदर तरीके से आप सभी जानते होंगे, इसे खिचड़ी पर्व कहा जाता है, खिचड़ी और अन्य नामों से जाना जाता है। तो इस दिन खिचड़ी खाने का विधान है, खिचड़ी दान करने का विधान है और खिचड़ी का यह प्रयोग आपके भाग्य को चमका सकता है। आप सभी को खिचड़ी पूर्ण सुंदर तरीके से बनानी है। खिचड़ी में आप जानते होंगे चावल का प्रयोग चंद्रमा से संबंध रखता है। हरा मूंग या उड़द की दाल का प्रयोग होता है, तो हरा मूंग जो है बुध ग्रह को रिप्रेजेंट करता है। उड़द की दाल जो है शनि ग्रह को मजबूत करती है। घी का संबंध चंद्रमा से माना जाता है। साथ के साथ इसमें सब्जियां जो मौसमी सब्जियां होती हैं और सभी चीज़ें जो प्रयोग में होती हैं वह अपने आप में इस दिन विशेष हो जाती हैं। आपको सबसे पहले इसे जो है सुंदर भाव से बनाना है, प्रभु स्मरण ध्यान करते हुए, और इसे किसी भी मंदिर में, घर के मंदिर में भगवान जी को सबसे पहले खिचड़ी का भोग लगाना है। भोग लगाने के बाद इस खिचड़ी के आपको तीन हिस्से करने हैं। तीन हिस्से में एक में आप प्रसाद के स्वरूप में स्वयं पूरे परिवार के सदस्य ग्रहण करेंगे। दूसरे स्वरूप में आप सभी गौ माता के लिए एक हिस्सा निकालेंगे। तीसरा हिस्सा आप किसी गरीब ज़रूरतमंद व्यक्ति के लिए निकालेंगे, ठीक है। एक जो है खिचड़ी बनाकर उसके तीन हिस्से आपको करने हैं। सबसे पहले आप प्रथम हिस्सा जो आपने गौ माता के लिए निकाल रखा है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए थोड़ा सा उसमें काले तिल मिलाकर और गुड़ का प्रयोग कर कर गुड़ मिलाकर गौ माता को आपको खिला देना है, ठीक है। गौ माता को जो भी भक्त मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खिला देता है, थोड़ा सा काले तिल मिलाकर और गुड़ मिलाकर, उसके सूर्य ग्रह कुंडली में शनि ग्रह मजबूत होता है और साथ ही बुध ग्रह मजबूत होता है, राहु के तो सब जो है बहुत अधिक जो है सुफल देने वाले हो जाते हैं। तो खिचड़ी में गुड़ और काला तिल मिलाकर आप प्रभु स्मरण करते हुए गौ माता को जरूर से खिला दीजिए और जो आपने दूसरा हिस्सा कर रखा है वह गरीबों में वितरित कर दीजिए। आप उसमें भी थोड़ा सा काले तिल मिलाएं और आवश्यक रूप से गुड़ के साथ उन्हें दान में दे दीजिए और एक हिस्सा आप प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर लीजिए। फिर देखिए कैसा आप साल भर सुख पाते हैं, दुख दरिद्रता का आपका नाश हो जाता है। तो आवश्यक रूप से आपको यह प्रयोग कर कर देखना है, भाग्य चमक जाएगा, रोग दोष संकट पूर्ण रूप से कट जाएंगे और दुख दरिद्रता का नाश होता चला जाएगा। तो खिचड़ी महापर्व के दिन यह उपाय आपको करना है, चाहे तो प्रथम उपाय करें, चाहे तो दूसरा उपाय करें।
इच्छा आपकी है। इस तरह से यह कार्य जरूर से कर कर देखिएगा। साथ के साथ आप सभी जानते होंगे सोमवार का महापर्व है। सुंदर तरीके से आप सभी कुछ विशेष करने का, महादेव के निवृत्त कार्य करने का प्रयत्न करें। काले तिल और आवश्यक रूप से एक जल के पात्र में काले तिल और गुड़ का पानी डालकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अर्थात गुड़ मिश्रित कर कर आप सभी शिवलिंग पर समर्पित करें। काले तिल समर्पित करने से सोमवार के दिन और इस दिन जो मकर संक्रांति का दिन है, परम सुख मिल जाते हैं। आपके जीवन में रोग दोष संकट कट जाते हैं। कर कर देखिएगा, फिर बताइए कैसे खुशियों के भंडार भरते हैं। आप सभी इस दिन जो गुरुजी द्वारा एक और उपाय बताया है, गुरुजी कहते हैं आप सभी चौदह बार मंत्रों का दान जरूर से करें। मंत्र दान कैसे करना है ध्यान से सुनिए। आप सभी जब सुबह या शाम के समय भगवान जी के सामने पूजा आराधना करते हैं, वहीं पर आप सभी को भगवान जी के सामने ही आवश्यक रूप से प्रणाम कर कर गोलबाती का दीपक लगाकर चौदह बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप आपको दान के स्वरूप में करना है, ताकि पितरों का तारण हो, रोग दोष संकट पूर्ण रूप से नष्ट हो जाए। तो देर रात्रि तक आप सभी इस कार्य को भी कर सकते हैं। अनंत गुना फलों की आपको प्राप्ति होनी है। इस तरह से यह जानकारी थी, इस तरह से यह उपाय था। कैसा लगा, किस स्वरूप में आपके लिए यह प्रभावी रहेंगे और मंत्रों का दान आप कमेंट्स के द्वारा जरूर से लिखिएगा। सूर्य नारायण भगवान की विशेष पूजा अर्चना करें। कुछ भी आप गर्म वस्तु का दान करें, काले तिल का दान करें, हरा चारा गौ माता को खिलाएं, अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार गुड़ चना खिलाएं, यह भी बहुत लाभ देने वाला माना जाता है। पीली चने की दाल, पीली कोई भी वस्तु जो है इस दिन गौ माता को खिलाने से अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है। गर्म वस्तु, जुराब हो गए, कंबल हो गए, किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दान करना, खिचड़ी दान करना, अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार चौदह वस्तु का दान करना अनमोल है, परम सुख प्रदान करने वाला है। हर हर महादेव, जय शिव शंभु।